हालो फ्रेंड्स आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी बहुती टेस्टी से चटपटी हेल्दी से स्टफ बाटी की रेसिपी इसके लिए मैं ले रही हूँ एक बॉल के अंदर घर का बना हुआ छेना आप चाहो तो कद्दुकस करके पनीर यूज कर सकते हो इसी के साथ इसके अ नमक और काली मिर्ची लेना थोड़ा सा चिली फ्लैक्स औरेगानों लेकर अच्छे से मिक्स करना आटे का अंदर यह स्टफिंग को अच्छे से जितना स्टफिंग की जरुद तो उत्ता ही स्टफिंग डालना है नॉर्मल आटा जो घर में यूज करते हैं वैसे ही मैंने आ लाइक चैनल को सब्सक्राइब करना मत बूलना